हालो क्लास नाइन तापको फिर से स्वागत है ही राउन्स फार्मूला के अंदर तर चलिए हम अगले क्वेश्चिन की तरफ चलते हैं आपका जो आज को क्वेश्चिन है वह है क्वेश्चिन नंबर 4 एक्सरसाइज 11.1 यह 12.1 भी है कहीं-कहीं आपके पास है find the area of a triangle two sides of which are 18 cm and 10 cm and the perimeter is 42 cm आपके पास एक triangle है उसका आपने area मालूम करना है उसकी दो sides दी हुई है आपके पास एक 18 cm है दूसरी 10 cm है आपने उसका area मालूम करना है suppose करी हम एक triangle लेते हैं यह आपकी triangle है उसमें एक side इसकी 10 cm है और दूसरी side आपके पास जो है वो कितनी है 18 cm आपके पास जो है वो सिर्फ एक ही चीज़ आपको मालूम नहीं है और वो क्या है यह वाली side आपको मालूम नहीं है कि कि यह साइड जो है वह कितनी साइड है आपके पास यह आपको मालू नहीं यह आपको मालू करना है तो चलिए हम चलते हैं solution की तरफ perimeter जो है ट्राइंगल का वह कितना दिया हुए आपके पास 42 cm यह given parameter है यह given parameter है लेगन आपके पास जूंकर इक तीसरी side भी नहीं है, हम क्या करेंगे आपके पास triangle की parameter निकालने के लिए उसकी तीनों sides को जमा किया जाता है तो हम लेते है side A, side B side C, उन तीनों को जमा करते हैं और वो था उसका parameter को, parameter आपके पास given है तो side, एक side आपके पास 10 cm है, दूसरी side साइड आपके पास 18 cm है तीसरी साइड के पास c जो है वो नहीं है तीसरी साइड के पास साइड निकल लेगी के पास सतय है किटने है किस झैङ्वज के अब बास जो वह कितनी है आपके सेंटी मिटम सेंटे मीटर अब आप चलेंगे heritage यह सायड आपके पास है 14 cm लिख भी लेते हैं है पर 52 cm ऐसाइड और रख आपकी सेटीमिटर मौलूम करने है semi perimeter that is 2s is equal to a plus b plus c यानि 3 side आपको जमा करनी हो पहले ही आपके पास जो है वो perimeter दिया हुआ 42 तो चलिए एक side आपके पास done है, दूसरी 18 है, तीसरी आपके पास 40 नहीं है, टूल कुल आपके 42 आएगा 42 आपके पास आ तो आपको 42 को क्या करना है, तो उसी divide कर लेंगे लेना है, आपके पास 21, तो semi perimeter कितना है इसका निकल गया, 21 cm, कितना निकला है semi perimeter इसका आपके पास 21 cm, 21 cm, 21 cm आपके पास जो है इसका semi perimeter निकला है, जो आपके पास कहाँ पर यूज करना है आपने हिरोंस formula के अं S-A into S-B or S-C यानि S आपके पास Semi-Parameter into Semi-Parameter minus एक side Semi-Parameter minus दूसरी side यानि B side और Semi-Parameter minus तीसरी side यानि 3rd side आप ले लिए आपके पास यह आपके पास Semi-Parameter आपके पास कितना है 21 आपके पास Semi-Parameter है तीसरी side यह निकल रहा है आपके पास कितना निकलेगा धेखिए इसको हम देखते हैं यह आपके पास आता है 21 तो पहले से है 21 में से 10 निकलेंगे तो आपके पास 11 बचेगा उसके बाद r ahora आपके पास 21 में से 18 निकालेंगे तो कितना बचेगा 8 और 21 में से 14 निकालेंगे तो आपके पास बचेगा 7 चलिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने के बाद आपके पास क्याएगा हम क्या करते हैं इनके factors करते हैं 7 और 3 को multiply करेंगे that is 7 and 3 7 3 21 11 का 11 क्योंके इसके कोई factor नही नहीं बनते और आपके पास जो है अगला जो है उसको आपने factorize किया है that is नहीं वो भी नहीं हो पाया है ये पेहले से factors बनने हुए है चलिए हम क्या करते हैं आपके पास इनके जोडे बना लेते हैं जोडे हमने बना लिये जैसे आपके पास ये 7 था और ये 7 था 2 7 से तो हमने क्या किया है इसमें से 1 7 आपके पास ये वाला 7 है दूसरा 7 आपके पास ये वाला 7 है तो आपके पास जो है हमने क्या किया एक ही 7 ले लिया है हमने क्या किया है हमने सिर्फ एक 7 लिया है और 3 भी आपके पास 2 है तो हमने इसमें से क्या किया है सिर्फ एक ही 3 लिया है और root 11 ऐसा ही रहा गया है क्योंकि इसका जोड़ा नहीं है तो आप इसको multiply करेंगे that is यह आपक Q6 Q6 के अंदर क्या है Q6 के अंदर एक ISO slash triangle है आपके पास कैसी है ISO slash triangle है उसका भी parameter जो है 30 दिया हुआ है और आपकी जो sides है वो जो equal sides होती है ISO slash triangle के अंदर equal sides जो होती है वो है 12 12 यानि दोनों बारा बारा किये तीसरी side आपको मालूम नहीं है यह आपके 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 पास 12 cm है यह वोली side आपको भी तक मालूम नहीं है यह भी simple है यह कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है यह भी आपके पास perimeter जो है triangle का दिया हुए हो कितना है आपके पास 30 cm कितना है आपके पास 30 cm 30 cm आपके पास perimeter दिया हो यह तीन sides को जम्मा करके आपके पास आता है 30 cm तो आगे भढ़ेंगे हम आपके भढ़ने के बाद हम क्या करेंगे a plus b plus c यहनि तीन sides को plus करके आपके पास 30 cm आना चाहिए तो that is वो तो एक rule है वही आपके पास perimeter तीन sides को जम्मा करके ही आता है तो 12 plus 12 plus c यहनि 12 और 12 आपके पास जो हैं दो sides से इस स्ट्राइंगल की जो equal होती है और c आपको मालूम नहीं है आपको मालूम करना है वो टोटल आपके पास है 30 के बराबर यहनि 30 cm के बराबर तो आप हमने यह थोड़ा शार्ट कर लिया इसको यहनि 12 और 12 को plus करेंगे 24 होगा 24 को 30 में से minus कर लेंगे तो आपके पास कितना मचेगा सिरफ 6 cm यह वाली side आपके पास कितनी आ रही है यह आ रही है 6 cm कितनी आ रही है तो चलिए अब हम इसका semi perimeter निकालते हैं क्या निकालते हैं इसके हम semi perimeter निकालते हैं semi perimeter निकालने के लिए आपके पास क्या है that is 2s is equal to a plus b plus c यानि एक side plus दूसरी side plus तीसरी side अब आपको फोड़ा जल्दी जल्दी कर रहे हैं तो पता चल जाएगा 2s आपके पास 12 और 12 यानि 2 sides आपके पास यानि 1-1-1 side A यह सबोस करिए यह यह वाली A side है यह आपकी यह B side है यह और आपकी यह वाली side यह C side है इन साइट को लेंगे, आगे बढ़ेंगे, that is, आपके पस 2S is equal to 30, 30 तो S आपके पास होएगा, 15, कितना आपके पास S है, 15, आपके पास S, समी परिमिटर 15 है, चलिए, here on formula लगाते है, here on formula के थहता है, आपको क्या करना है, that is, S into S minus A into S minus V into S minus C, यहां क्या करने हैं, अब हम क्या करने के साइट को साइट इसमें साइट साइट निकाल रहे हैं, एक साइट करके निकाल रहे हैं, तो यह करके आपके पास दो बारी जो है वो थी थी आएगा और इसका रूट रहेगा उपर से यह वाला या यह वाला आपके पास फिटी और यह भी आपके पास थी मैनिस करके आया है है तो आप हम आगे बढ़ेंगे आगे हम क्या करते हैं इसके इसके फैक्टास बनाता दिखिए आपके बस 33 का एक जोड़ा बनता है थरी तन्या मता है दो जोड़े बनते हैं यह आपके पास फिर्फ एक एक ले सकते हैं इसमें चूरफ़daughter रह जाते हैं इसका भी आपको रूट ऐसे ही रखना है यह रूट आप इसको ऐसे ही रखेंगे अगर इतर तो बढ़ा रों मैंसे तो पता ही लग जाता है कि पीछी रूट है मतलब यह सब पर रूट ही होना चाहिए चलिए आगे बढ़ते हैं अब यहां पर देखिए आपके बस थ्री ही और थ्री आपके बस नाइन तो नाइन रूट फिफ्टीन आपके बस आएगा आंसर यह जो मैं रैड उपर से रूट लगाए हुए हैं यह दिखिए यह यह भी रूट है यह भी रूट के नीचे यह वी वैसे यह सारी ऐसे हैं ठीक है जी यह आपके पास हो गया क्वेश ठीक है फिर अगली मरी अगली एक्सरसाइज में मिलते हैं तब तक धन्यवाद